Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे जो आपका Group-D का एग्जाम चल रहा है 2022 का, उसकी 12 September की पहली शिफ्ट जो है आपकी हो चुकी है। तो 12 September की पहली शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आज की पहली शिफ्ट से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स के द्वारा ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं मिल पाए हैं, वो नहीं ज़्यादा बता पा रहे हैं, कुछ लेंथी क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं स्टूडेंट्स के द्वारा, इसलिए क्वेश्चंस हमको ज़्यादा नहीं मिल पाए हैं। जो भी क्वेश्चन स्टूडेंट्स के द्वारा कंफर्म किए गए हैं वो क्वेश्चंस प्रोवाइड कराने की कोशिश की गई है आपको इस वीडियो में। इनके अलावा बाकी जिन भी स्टूडेंट्स का आज की पहली शिफ्ट में पेपर था वो क्वेश्चंस को कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कर दें कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बने हैं, जिससे कि बाकी स्टूडेंट्स को हेल्प हो सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, in which year Mendeleev discovered the periodic table. Periodic table की जो खोज करी गई थी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की मेंडलीव के द्वारा, वो कौन से साल में करी गई, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था 1869। 1869 में मेंडलीव जो है उनके द्वारा डिस्कवरी करी गई, खोज करी गई पीरियोडिक टेबल की। तो इसमें जिसने भी 1869 मार्क किया है उनका करेक्ट हो जाएगा। अब जो डिस्कवरी होती है, इन्वेंशन डिस्कवरी, इससे रिलेटेड बात करेंगे। हमारे चैनल पे आपको जो क्वेश्चन होता है उससे रिलेटेड अगर आगे आने वाली शिफ्ट के लिए जो क्वेश्चंस होते हैं उनको भी कवर कराया जाता है, इसलिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो अगर इन्वेंशन डिस्कवरी की बात करें, एटम बॉम्ब की खोज करी गई थी रॉबर्ट ओपेनहाइमर के द्वारा, इन्होंने 1945 में इसकी खोज करी थी। फोकल लेंस को बेंजामिन फ्रैंकलिन ने डिस्कवर किया था 1779 में। ब्लड ग्रुप की खोज करी गई थी कार्ल लैंडस्टेनर के द्वारा 1990s में। सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, ब्लड को खोज किया था विलियम हार्वे ने 1628 में। डायनामाइट की खोज करी गई अल्फ्रेड नोबल के द्वारा 1867 में। हाइड्रोजन की खोज करी थी हेनरी कैवेंडिश ने 1766 में। इंसुलिन की करी गई थी फ्रेडरिक बेंटिक 1921 में। लाइट बल्ब की करी गई थी थॉमस एडिसन ने 1854 में। ऑक्सीजन की करी थी जोसेफ प्रिस्टले ने 1774 में। पोलियो वैक्सीन की करी थी जोनस एडवर्ड साल्क ने। पेनिसिलिन की करी थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में। थर्मोमीटर की करी थी गैलीलियो ने 1593 में। आप देख सकते हैं सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में बनते हैं, तो सारे ही क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Hirakud dam on Mahanadi river dispute lies between the state. तो हीराकुड डैम जो है महानदी रिवर पे, तो महानदी रिवर का जो डिस्प्यूट है वो कौन-कौन सी स्टेट के बीच में है, तो ये आपका आंसर था इस क्वेश्चन का उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ जो स्टेट है इन दोनों के बीच में रहता है डिस्प्यूट हीराकुड डैम का। ये क्वेश्चन हमको कंफर्म नहीं है, स्टूडेंट के द्वारा बताया गया है हीराकुड डैम से रिलेटेड डिस्प्यूट से रिलेटेड क्वेश्चन बना है। तो अगर ये क्वेश्चन आपका नहीं पूछा गया एग्जाम में तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर दें। क्वेश्चंस जो है वो पूरी तरीके से डिटेल में नहीं बताए जा रहे हैं, इसलिए कुछ कुछ पार्ट बताए जा रहे हैं स्टूडेंट्स के द्वारा, उसी हिसाब से हमने क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए हैं।
डैम्स की बात अगर करी जाए तो डैम से क्वेश्चन लगातार शिफ्ट में आपके पूछे जा रहे हैं, पीछे भी पूछे गए थे। तो उकई डैम की बात करेंगे, गुजरात में लोकेटेड है, ये है आपका ताप्ती रिवर पे। हमने रिवर्स को भी कवर किया है क्योंकि रिवर्स काफी पूछी जा रही हैं आपकी डैम्स की। तो भाखड़ा नांगल डैम है हिमाचल प्रदेश में, सतलुज रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। बगलिहार डैम है जम्मू कश्मीर में, चिनाब रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। हरंगी डैम कर्नाटका में है, हरंगी रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। श्रीशैलम डैम है, बॉर्डर पर रहता है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कृष्णा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। आपसे रिवर ज्यादा पूछी जा रही है इसलिए आप रिवर पे जरूर फोकस करें। उरी डैम जो है जम्मू कश्मीर में है, झेलम रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। मैथुन डैम है झारखंड मैथुन रिवर पे। इदुकी डैम है केरला में पेरियर रिवर पे। अलामती डैम है कर्नाटका में कृष्णा रिवर पे। राजघाट डैम है मध्य प्रदेश में बेटवा रिवर पे। कोयना डैम है महाराष्ट्र में कोयना रिवर पे। और जैकवदा डैम है आपका महाराष्ट्र में गोदावरी रिवर के अराउंड ये आपका सिचुएटेड रहेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि national anthem is related to which article of the Indian constitution. तो राष्ट्रगान जो है इसका जो संबंध है वो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है? तो आपका आंसर था इस क्वेश्चन का आर्टिकल 51 ए। आर्टिकल 51 ए में नेशनल एंथम के बारे में बताया गया है। फंडामेंटल ड्यूटीज जो आती है हमारी उसमें नेशनल एंथम से रिलेटेड कुछ पॉइंट लिखा गया है, तो इसलिए इसका आंसर था आपका ये। अगर आपसे नेशनल एंथम जो हमारा जनगण मन है, नेशनल एंथम है, ये किसके द्वारा लिखा गया है ये पूछा गया तो आपका आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। वंदे मातरम किसने लिखा है तो आपका आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। अगर नेशनल एंथम का पहली बार कब गाया गया था वो पूछा गया था तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का कैलकाटा सेशन हुआ था 27 दिसंबर 1911 में, उसमें पहली बार नेशनल एंथम को गाया गया था। नेशनल एंथम का ड्यूरेशन कितना है? 52 सेकेंड्स का ड्यूरेशन है, टाइम पीरियड है अप्रॉक्स हमारे नेशनल एंथम का, इंडिया के नेशनल एंथम जनगण मन का। अगर आपसे पंचायती राज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, पंचायती राज फॉर्मेशन से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आपसे ये पूछा गया था कि पंचायती राज सिस्टम जो है ये कितने टायर में है, कितने पार्ट में है, तो आपका आंसर था इसका 3 टायर पंचायती राज सिस्टम है इंडिया का। तो इसमें आपका ऑप्शन 3 था, 3 ही आपका करेक्ट आंसर था, तो आपको 3 पे मार्क करके आना था। अगर पंचायती राज की बात करी जाए तो ये सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1992 से रिलेटेड रहता है। बलवंत, बलवंत राय मेहता जो है उनको father of Panchayati Raj system बोला जाता है इंडिया में। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि Railway Group-D का जो आपका एग्जाम चल रहा है करंट टाइम में 2022 का, उसके लिए एक ई बुक को लॉन्च किया गया है जो कि हमारी टीम के द्वारा सेलेक्ट करके बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिर्फ 59 रुपीज में आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। जिस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बन रहे हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस इस ई बुक में आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। 3000 प्लस क्वेश्चंस हैं इसमें, 1000 स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस हैं, 1000 करंट अफेयर्स के हैं और 1000 आपको साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। ये ई बुक अवेलेबल है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर फाइल डाउनलोड करने में कुछ इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं।
Current affair four to five questions, तो करंट अफेयर जो है 2022 का चार से पांच क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। करंट अफेयर की भी एक सेपरेट ई बुक है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें जनवरी से लेकर जुलाई तक का पूरा करंट अफेयर कवर करा गया है, तो उससे आपको चार से पांच क्वेश्चन है जो कि आपके उसमें कवर हो जाएंगे, तो आप उसको भी बाय कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Maithon dam, Panchet dam, Konar dam, Tilaiya dam और Tenughat dam are on which river. तो इनमें से कोई सा एक डैम आपको दिया गया था और आपसे पूछा गया था कि ये कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। डैम हमको कंफर्म नहीं हो पाया है, इन पांचों में से ही कोई सा डैम पूछा गया था, पर यह हमको कंफर्म है। तो उसमें आपका जो ऑप्शन था दामोदर रिवर था, तो दामोदर रिवर उसमें आपका करेक्ट आंसर था। दामोदर रिवर पे ही सिचुएटेड है कौन सा डैम, मैथुन डैम भी, पंचेत डैम भी, कोनर डैम भी, तिलैया डैम भी और तेनुघाट डैम भी। ये पांचों जो डैम है ये आपके किस पे हैं, दामोदर रिवर पे सिचुएटेड है। Which commission, which committee implemented by the government of government to give minimum support price of one and half times the cost of farmer. तो फार्मर की जो कॉस्ट है उसका डेढ़ गुना देने का मिनिमम सपोर्ट प्राइस रखा गया है गवर्नमेंट के द्वारा, और ये जो किस कमेटी के अंदर, किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे इसको इंप्लीमेंट किया गया था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो इसमें आपका आंसर था स्वामीनाथ कमेटी। स्वामीनाथ कमेटी जो है उसके रिकमेंडेशन पे गवर्नमेंट के द्वारा इंप्लीमेंट किया गया है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है डेढ़ गुना होना चाहिए फार्मर की कॉस्ट से। तो ये था आपका क्वेश्चन। इतने ही क्वेश्चंस आज की शिफ्ट से रिलेटेड हमको मिल पाए हैं। इनके अलावा बाकी अगर क्वेश्चंस आपको ध्यान हो जिनका भी एग्जाम्स था तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर एक बार टाइप कर दें, जिससे कि बाकी स्टूडेंट्स को हेल्प हो सके कि और कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बने हैं। उनसे काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है स्टूडेंट्स को, क्योंकि जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहे हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने EBOOK'S- को बाय नहीं किया है तो EBOOK'S- का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप EBOOK'S- को ज़रूर एक बार चेक करें, आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं। धन्यवाद दोस्तों।